दोस्तों, आज के वीडियो में काफ़ी महत्वपूर्ण टॉपिक पे बात करने वाले हैं। अगर पत्नी पति से दूर रह के या ससुराल से दूर रह के जॉब करती है, चाहे वो मायके में जॉब करती हो, चाहे वो अदर स्टेट में जॉब करती हो या अदर सिटी में जॉब करती हो, तो क्या इसका आधार बनाकर पति डाइवोर्स ले सकता है या नहीं ले सकता है? जी हाँ, यहीं पर मुझे कई सवाल मिलते रहते कि साहब मेरी पत्नी तो आती नहीं है, मायके पे रहती है, जॉब करती रहती है। साहब मेरी पत्नी तो अलग से ही अलग सिटी में रहती है, जॉब करती है, मेरे साथ तो रहती नहीं है। तो क्या इसके आधार पे डाइवोर्स ले सकते हैं? कई बार मेरे पास पति का भी सवाल आता है तो पत्नी के भी सवाल आते हैं। तो आज की वीडियो में पूरी डिटेल में बात करने वाले हैं, इस वजह से ये वीडियो काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है, चाहे वो पति हो चाहे वो पत्नी हो। तो चलिए दोस्तों, नो टाइम पास नो बकवास, सीधा करते हैं काम की बात। मैं हूं हंस। सेकंड बात दोस्तों, कमेंट में नंबर मत छोड़ा करो कभी भी। अगर आप मुझसे ही बात करना चाहते हो तो साइड में नंबर लिखे रहते हैं दोस्तों, ठीक है। और साथ में ही अगर आपको डिटेल में चाहिए तो व्हाट्सअप नंबर मेरा लिखा रहता है। अब व्हाट्सअप नंबर पर आप मैसेज करिए, अपॉइंटमेंट बुक करिए और उसके बाद में आप आराम से बात कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, अगर बाई चांस आपकी पत्नी दूर पति की जॉब कर रही है, अब देखिए यहाँ पे honourable high court, Chhattisgarh high court का एक जजमेंट है, हेमंत पारासर वर्सेज कामिनी पारासर। जी हाँ, ये है दो छब्बीस नवंबर 2018 का जजमेंट है दोस्तों। अब यहाँ पे भाई साहब पत्नी की छत्तीसगढ़ का मामला है, पत्नी की जॉब लगी थी ग्वालियर, जी हाँ एमपी में पड़ता ग्वालियर, पास में नियर बाई स्टेट, आपको पता ही होगा सभी को। तो वहाँ पे असिस्टेंट प्रोफेसर की जॉब लग गई थी, मतलब वो दूसरे स्टेट में जाके जॉब कर रही थी। अब पति इस ग्राउंड पे डाइवोर्स डाला कि साहब मेरी पत्नी तो मेरे साथ रहती नहीं है, बाहर ही तो जॉब करती है, ठीक है। तो ऐसे कंडीशन में कोर्ट ने कहा, निचली अदालत ने तो रिजेक्ट कर दिया, हाई कोर्ट में गया, अपील में गया, तो हाई कोर्ट भी उस चीज़ को रिजेक्ट कर दिया और एक landmark judgment बनाया यहाँ पे कि साहब देखो पत्नी जॉब करती है ना तो उसकी आज़ादी आप छीन नहीं सकते हो, ठीक है। भाई आपको दिक्कत है तो आप म्यूचुअल में बैठ के कंसल्ट बात करिए, ठीक है। तो ऐसे कंडीशन में ये कोई आपका तलाक का आधार नहीं है। आज के ज़माने में जॉब मिलना ही इतना कठिन है। तो फिर देखो एक महिला का एक अधिकार होता है, ठीक है, खुद का एक फंडामेंटल ऑफ राइट है, उसको जॉब करने से आप रोक नहीं सकते हो। अगर उसने शादी कर ली आपसे तो इसका मतलब ये नहीं कि आप पे वो पूरी तरह से बाउंड हो जाएगी, आप उसे पूरी तरह से बाउंड कर दोगे, ठीक है। तो ऐसे कंडीशन में भैया सिंपल सी बात है भाई, अगर आपकी पत्नी जॉब करने वाली है और वो कहाँ भी रहना चाहती है, जहाँ जॉब करना चाहती है, तो आप उसके आधार पर डाइवोर्स नहीं ले सकते। जी हाँ, कुल मिलाकर आपको समझ लेना चाहिए कि भैया जॉब करने वाली पत्नी से अगर आप शादी कर रहे हो तो वो चाहे मायके पे रहो, चाहे वो दूसरी सिटी में रहे, चाहे वो किसी अदर स्टेट में रहे, ऐसे ही कंडीशन में आप डाइवोर्स का ग्राउंड नहीं बना सकते हो। जी हाँ, अब ये कई लोगों के लिए जजमेंट तकलीफ भी दे सकता है और कई महिलाओं को ये फ़ायदा भी दे सकता है। तो ऐसे कंडीशन में भैया आपका क्या ओपिनियन है इस जजमेंट को लेकर, आप कमेंट में ज़रूर बता देना। जी हाँ।